स्वागत है आपके अपने YouTube channel Tally with Vishnu sir में। तो आज के वीडियोस में हम लोग देखेंगे interest calculation, और ये टॉपिक सबसे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है interest calculation, और बहुत लोग इसमें फंसते हैं। आप खूब आसानी से देखिएगा और खूब धीरे धीरे देखिएगा। टॉपिक आज हम लोग कवर करेंगे लोन फ्रॉम बैंक, बैंक से लोन लेना और बैंक को पैसा जमा करना, ठीक है, दोनों केस दिखाएंगे। लोन फ्रॉम पार्टी लेजर, ये भी दोनों केस दिखाएंगे आपको कि पार्टी से लोन लेना और पार्टी को लोन देना या फिर उधार देना या फिर उधार लेना। अगला अगला टॉपिक आपका होगा calculate interest of bank, bank का इंटरेस्ट कैलकुलेट करना, अब वो चाहे पेएबल के केस में हो चाहे रिसीवेबल के केस में हो। अगला आपको दिखाएंगे calculate interest of party ledger, ठीक है, तो इसमें भी आपको बताएंगे कि पार्टी लेजर में इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट करते हैं, रिसीवेबल अलग होगा पेएबल अलग होगा, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स कवर अप करने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और सब्सक्राइब कीजिए TALLY with Vishnu sir channel, ठीक है। तो आगे हम लोग चलते हैं, स्टार्ट करते हैं, अपने क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। चलिए, तो tally स्टार्ट करना आप पहले से भी जानते होंगे, tally का कंपनी बनाना वगैरह ये सारे अगर आप नहीं जानते तो फिर से पिछला वीडियो को देखिए और सीखिए, ठीक है। तो आज के हम लोग वीडियोज़ में देखेंगे interest calculation, इसका कुछ नोट्स लिखा हुआ है, हाथ से लिखा हुआ नोट्स है। देखिए लिखा हुआ है कि tally एक प्रोवाइड करता है पावरफुल ऑप्शन, ठीक है, जिसका नाम है कैलकुलेट इंटरेस्ट, ठीक है। यह होता क्या है कि आउटस्टैंडिंग जो भी बैलेंसेज होते हैं उसको दिखाया जाता है, दोनों केस में, रिसीवेबल और पेएबल में। आगे आपको मिलेगा इसमें साफ साफ लिखा हुआ नोट्स आप लिख लीजिएगा अपने कॉपी पे, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। You can view the impact और interest against each ledger and also against each transaction, although you may choose to book the interest calculated as per your requirement. का मतलब कि आप यहाँ पर सीधा सीधा मतलब यही समझिएगा कि हमको क्या करना है, प्रत्येक लेजर का इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है, जितने भी लेजर्स होंगे, और वह कहीं ना कहीं एक जगह रिकॉर्ड होगा, ठीक है। आप आइएगा तो यहाँ पर और लिखा हुआ है कि interest calculation दो तरीका से यूज किया जाता है, एक है सिंपल और एक है कंपाउंड। मतलब simple interest calculation का मतलब होता है एसआई और compound interest का मतलब होता है सीआई, ठीक है। ये चीज़ें आप जानते होंगे, सीआई एसआई पहले से भी पढ़े होंगे लोग, ठीक है। तो अब ये कैसे कैसे होता है ये देखिए, सीधा सीधा लिखा हुआ है कि बाय यूजिंग डेबिट नोट, जिसका शॉर्ट की होता है कंट्रोल प्लस एफ नाइन, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, इंटरेस्ट रिसीवेबल ट्रांजेक्शन्स को एक्सेप्ट करते हैं। और क्रेडिट नोट का केस होगा कि इसमें हम लोग इसका शॉर्ट की यहाँ लिखा हुआ कंट्रोल प्लस एफ एट, इसमें हम लोग इंटरेस्ट पेएबल का ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करते हैं। याद रखिएगा ये आपका पॉइंट होगा, यहाँ से यहाँ तक ये पॉइंट आपको नोट डाउन करने वाली पॉइंट है कि हम लोग इंटरेस्ट रिसीवेबल का ट्रांजेक्शन किस में कैलकुलेट करेंगे, तो डेबिट नोट में, और उसका शॉर्ट की होगा कंट्रोल के साथ एफ नाइन। और क्रेडिट नोट के लिए हम लोग क्या करेंगे, control plus F eight short key होता है और इसमें वैसे ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड किया जाता है जो इंटरेस्ट पेएबल हो, ठीक है।
अब चलिए आगे के नोट्स में देखते हैं हम लोग कि इंटरेस्ट को कैसे कैलकुलेट, कैसे एक्टिवेट किया था, कैसे एनेबल किया था। How to enable interest calculation step लिखा हुआ है गेटवे ऑफ tally. जीओटी का मतलब होता है गेटवे ऑफ tally का मतलब फ्रंट स्टेज व्यू, ठीक है। तो फ्रंट स्टेज व्यू से हम वहाँ पे जाएंगे और बोलेंगे press F eleven F one, ठीक है। एफ इलेवन एफ वन मतलब एफ इलेवन पहले उसके बाद एफ वन, ठीक है। आप आइए बोलिए एक्टिवेट interest Calculation को यस कीजिए, यूज एडवांस पैरामीटर्स को यस कीजिए। चलिए हम tally में आपको करके दिखाते हैं। गेटवे ऑफ tally पे आ गए और बोले क्या कीजिए, प्रेस एफ इलेवन और एफ वन। यहाँ पे आकर के देखिएगा तो यहाँ पे देखिए नज़र आ रहा है एक्टिवेट Interest Calculation को क्या करना है, यस। आप इंटर बटन दबा के वहाँ पहुँचिए और बोलिए कि यस करना है। उसके बाद अगला ऑप्शन मिला यूज एडवांस पैरामीटर्स, इसको भी क्या कीजिए, यस कीजिए, ठीक है। तो हम लोग दोनों ऑप्शन ऑन कर लिए और एक्सेप्ट करा दिए। एक्सेप्ट कराने के बाद देखिए जैसे ही एक्सेप्ट हुआ तो Interest Calculation मेरा ऑन हो गया। अगला अब क्या लिखा हुआ है, अब आपको कंडीशंस मिलेगा, इंटरेस्ट कैलकुलेशंस का कंडीशन मिलेगा। सबसे पहला कंडीशन है ड्यू डेट का कंडीशन। पहले देख लीजिए कंडीशन आसानी से, उसके बाद हम आपको सारे क्वेश्चंस को कवर करा देंगे। पहला कंडीशन है कि एनी कस्टमर, कोई भी कस्टमर हो, ठीक है, टेक ड्यू डेट पंद्रह दिन, पंद्रह दिन का ड्यू डेट वो ले सकता है इनवॉइस डेट से, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या गया कि you take due date from supplier, मतलब आप अपने सप्लायर से ड्यू डेट ले सकते हैं पच्चीस दिन तक आफ्टर इनवॉइस डेट का मतलब कि कोई भी व्यापारी अगर आपसे खरीदने आएगा तो उसको पंद्रह दिन ड्यू डेट देना है और आप जब खरीदने जाइएगा तो पच्चीस दिन ड्यू डेट लेना है, ठीक है। तो ड्यू डेट का कंडीशन समझ में आ रहा है। अगला जो आपका है उसमें लिखा हुआ है कि इंटरेस्ट ऑन आउटस्टैंडिंग बैलेंस का कंडीशन, कि इंटरेस्ट कैसे कैसे काउंट होगा। ये दोनों चीज़ें आप नोट डाउन करते रहिएगा, स्क्रीनशॉट्स लेते रहिएगा, वीडियो को पॉज कर करके स्क्रीनशॉट्स लेते रहिएगा। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है अप्लीकेबल ये कब से लागू होगा, तो एक चार दो हज़ार सोलह या फिर दो हज़ार इक्कीस, आपको जो लिखना है वो लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। आप आइए लिखिए रेट क्या है आपका, तो रेट है डिस्क्रिप्शंस में छः परसेंट रेट जो है वो सालाना है, ईयरली है। और कब, तो deposited outstanding amount of bank, मतलब बैंक में हम जैसे ही पैसा जमा करेंगे तो उस समय बैंक हमको छः परसेंट का ब्याज देगा, ठीक है। अगला लिखा है कि साढ़े सात परसेंट जो रेट है, यहाँ पे साढ़े सात परसेंट जो नज़र आ रहा है, ये जो रेट है ये आपका ईयरली कैलकुलेट ही होगा। और ये लोन ऑफ बैंक, मतलब बैंक से लोन अगर आप लीजिएगा तब आपसे बैंक साढ़े सात परसेंट का लोन लेगा, ये बैंक का कंडीशन है। अगला कंडीशन कि आठ दशमलव दो पाँच परसेंट ये भी ईयरली होगा, और ईयरली होगा तो क्या होगा, outstanding balance of creditors past due date three days.
इस क्वेश्चन को समझिए, इसमें दो तीन चीज़ें लिखा हुआ। आउटस्टैंडिंग बैलेंस ऑफ क्रेडिटर मतलब क्रेडिट अमाउंट जब भी होगा तो उसका रेट क्या होगा, आठ दशमलव दो पाँच परसेंट। पास ड्यू डेट का मतलब लिखा हुआ है कि क्रेडिटर जो भी है, तो मान लीजिए क्रेडिटर हो या डेटर हो, उसको तो पंद्रह और पच्चीस दिन का ड्यू डेट मिल गया। तो अब यहाँ पे एक होता है पास ड्यू डेट और एक होता है ऑलवेज। ऑलवेज का केस होता है कि ऑलवेज अगर आप यूज करते हैं तो उसमें जैसे ही ड्यू डेट आपका खत्म हुआ वहीं से लग जाएगा आपका इंटरेस्ट। लेकिन पास ड्यू डेट का मतलब होता है कि आप जितना दिन इसमें डेज की संख्या डालिएगा, मतलब ड्यू डेट के बाद इतना दिन तक मेरा इंटरेस्ट नहीं लगे, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं पास ड्यू डेट, हम आपको दिखाएंगे। अगला है आपका चार दशमलव दो पाँच परसेंट और ये मंथली कैलकुलेट होगा, ठीक है। आउटस्टैंडिंग बैलेंस और debtors, past due date three date, इसमें भी सेम है, ये क्रेडिटर के लिए, ये डेटर के लिए, मतलब ये क्रेडिट अमाउंट के लिए, ये डेबिट अमाउंट के लिए, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, इसके आगे हम लोग को क्या करना होगा, how to enable interest calculation in ledger. Ledger में आपको इंटरेस्ट कैलकुलेशन यस कैसे करना है, तो आप स्टेप देखिएगा तो लिखा हुआ gateway of Tally, account info, ledger. Ledger में आप जाइए, या तो क्रिएट कीजिए या तो अल्टर कीजिए। और आपको ये दिमाग में रखना है सिंगल मोड में ही करना होगा, क्योंकि मल्टीपल मोड में ऑप्शंस नहीं खुलता है, आपको मालूम होना चाहिए। तो देखिए बैंक का लेजर में हम लोग क्या करते हैं और पार्टी के लेजर में क्या करते हैं, ये सारे चीज़ें आपके क्वेश्चंस में लिखा हुआ है। बैंक के लेजर में आपको करना होगा एक्टिवेट इंटरेस्ट कैलकुलेशन को yes, calculate interest based on voucher date और गिव पैरामीटर्स। जो भी पैरामीटर्स ऊपर आपको नजर आए ये वाले, तो ये पैरामीटर्स आपको देने होंगे बैंक के केस में। पार्टी के केस में आइएगा तो देखिए यहाँ पर नजर आ रहा है कि एक्टिवेट इंटरेस्ट कैलकुलेशन को यस कीजिए, उसके बाद maintain balance bill by bill yes कीजिए। ये क्यों करेंगे हम लोग, तो गिव करेंगे क्या, ड्यू डेट देने के लिए। याद रखिए कि हम लोग कब करेंगे, ड्यू डेट देने के लिए ही हम लोग maintain balance by bill yes रखेंगे, ठीक है। अब आगे क्या करना है, calculate interest transaction by transaction yes, override parameter for each transaction को क्या कीजिएगा, नो, और नो करने के बाद पैरामीटर्स आप इनपुट दे दीजिएगा उसको, ठीक है। उसके बाद आपका क्वेश्चन से स्टार्ट होता है। यहाँ तक तो हम लोग नोट्स देख लिए। अब क्वेश्चन से स्टार्ट होता है और क्वेश्चन में सबसे पहला चीज़ कि आपको डेट देखना होगा कि आपका डेट क्या है। उसके बाद देखना होगा कि आपका वाउचर का डेट, वाउचर का टाइप क्या है या फिर वाउचर का शॉर्ट की क्या है। तो हम पहले देखेंगे डेट, देख, देख लिए कि एक मई, तो हम अपने tally में गए, बोले कि एक मई डेट आ जाए, एफ टू एक मई हो गया। अब हमको क्या करना है, वहाँ पे लेजर्स बनाना है किसका, तो एक बनाना है कैश का और एक बनाना है कैपिटल का। तो कैश और कैपिटल दोनों का लेजर बनाना होगा। तो चलिए हम लोग लेजर बना के दिखाते हैं। अकाउंट इन्फो में गए, लेजर में गए और बोले क्या कर दीजिए, क्रिएट कीजिए किसका, कैपिटल का।
हम बोले कैपिटल का कैपिटल अकाउंट होगा। यहाँ पे आपको एक्टिवेट interest calculation यस नहीं करना है, क्यों? क्योंकि हमको एक एक्टिवेट Interest Calculation तभी यस करेंगे जब हमको पार्टी या बैंक का लेजर यूज करना हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम नो ही रहने देंगे और एक्सेप्ट करा लेंगे, ठीक है। एक्सेप्ट कराने के बाद आपको क्या करना होगा, एक तो लेजर बना लिए, एक का तो लेजर बन गया, ठीक है। तो अगला जो है उसका नाम है take loan from PNB bank, क्योंकि कैश का बना रहता है, तो अब एक पीएनबी बैंक का बनेगा। तो पीएनबी बैंक का कैसे बनेगा, तो उसके लिए हम लोग आएंगे यहाँ पे क्रिएट में और पीएनबी बैंक का लेजर बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए लिखते हैं, हम यहाँ पे टाइप करते हैं पीएनबी बैंक, आपको जो भी यहाँ लिखना है लिखिए। आप यहाँ जाइए, बोले पीएनबी बैंक, इसका लेजर क्या होगा, इसका ग्रुप क्या होगा, तो बैंक या आप यहाँ पे आप डालिए ओसीसी चाहे ओडी, क्योंकि दोनों का एक ही काम होता है। ओसीसी का मतलब होता है ओवर, सॉरी कैश क्रेडिट, और ओडी का मतलब होता है ओवरड्राफ्ट। आप कोई भी चूज कीजिएगा ओडी ही आएगा। देखिए हम ओसीसी चूज करें तो भी ओडी आएगा, ओडी चूज करें तो भी ओडी आएगा। इससे नहीं डरना है, आपको नॉर्मली बैंक अकाउंट नहीं चूज करना है, ओसीसी या ओडी। आप देखिए बैंक के लेजर में क्या है, हम बैंक के लेजर में चले गए। करना क्या था, एक्टिवेट Interest Calculation को है, चलिए बोलिए एक्टिवेट Interest Calculation को यस किए। आगे क्या करना था, calculate interest based on voucher date, यहाँ पे क्या चूज करना था, वाउचर डेट। आगे आके आप इंटरेस्ट का पैरामीटर्स को दीजिए, ठीक है। तो इंटरेस्ट का पैरामीटर्स आपके क्वेश्चंस में लिखा हुआ है कि छः परसेंट ईयरली और डेबिट अमाउंट, तो छः परसेंट हो गया कैलेंडर ईयर। देखिए यहाँ पे समझिए, तीस दिन मंथ, पैंसठ दिन ईयर, सॉरी तीन सौ पैंसठ दिन ईयर, कैलेंडर मंथ और कैलेंडर ईयर का क्या मतलब है। कैलेंडर ईयर का और तीन सौ पैंसठ दिन ईयर का मतलब यही है कि तीन सौ पैंसठ दिन ईयर डाल दीजिएगा तो हर साल को तीन सौ पैंसठ ही समझेगा, तीन सौ छियासठ नहीं समझेगा। लेकिन हमको तीन सौ छियासठ भी कैलकुलेट करना है तो हम लोग कैलेंडर ईयर मतलब लीप को समझना है तो कैलेंडर ईयर यूज करते हैं। तीस दिन मंथ डालिएगा तो ये तीस ही दिन हमेशा रखेगा, कैलेंडर मंथ डालिएगा तो ये इकतीस भी होगा, अट्ठाईस भी होगा, तीस भी होगा। तो इसलिए हम लोग यूज करते हैं कैलेंडर ईयर। और यहाँ पे बताएं डेबिट बैलेंस कब से एप्लीकेबल हो, एक चार लिखवाया गया देखिए क्वेश्चंस में कि एक चार से एप्लीकेबल हो। अब जो भी एक चार, हम इक्कीस का यहाँ लेजर बनाया, हम इक्कीस का कंपनी बनाए तो इक्कीस आ रहा है, सोलह का बनाएंगे सोलह आएगा, अट्ठाईस का बनाएंगे अट्ठाईस आएगा। एक चार इक्कीस से कहाँ तक जाए तो अभी ये कोई ठीक नहीं है। आगे बोले राउंडिंग करना है, नहीं, इंटरेस्ट का भी राउंडिंग नहीं होता है। ऐसे राउंड का वीडियो भी बना होगा तो आप देखिएगा, तो डाउनवर्ड, अपवर्ड और नॉर्मल, ये तीनों चीज़ें एक्सेल के वीडियो में भी हम आपको बता चुके हैं कि डाउनवर्ड क्या होता है, अपवर्ड क्या होता है और नॉर्मल क्या होता है, ठीक है।
Not applicable करके आगे बढ़ते हैं। Seven point five percent calendar year और अब की बार क्रेडिट बैलेंस है एक चार अप्लीकेबल से। तो इस चीज़ का स्क्रीनशॉट्स आप आसानी से ले लीजिए और देखिए हम क्या डाले हैं, छः percent calendar year debit balance, साढ़े सात percent calendar year credit balance डाल के इंटर बटन दबाएं और एक्सेप्ट एक्सेप्ट करा दिए इसको। तो एक तो बैंक का लेजर हमने बना लिया। अगला क्या है क्वेश्चंस में, क्वेश्चंस अगला है कि आईसीआईसीआई बैंक का सेम बनाना होगा। आईसीआईसीआई बैंक जो भी होगा बैंक सी ओ डी यस करते हैं। आप ऑप्शंस को आसानी से देखिए, यस किए, वाउचर का डेट डाल दिए, छः परसेंट कैलेंडर ईयर हो गया क्रेडिट बैलेंस, साढ़े सात परसेंट हो गया कैलेंडर ईयर और डेबिट बैलेंस, सॉरी गलती डाल दिए, ये उल्टा डाला गया, ये डेबिट होगा और ये क्रेडिट होगा, ठीक है। डालने के बाद हम क्या क्या एक्सेप्ट करा दिए, तो ये भी सेम उसी के जैसा था, आप एक बन देख लिए तो ये दूसरा बन सकता है। अगला आपका क्वेश्चन है डिपॉजिट इनटू, ये तो हो गया, purchase some stock from Malhotra, और वो कैसे है तो इन डॉलर। याद आया मल्टी करेंसी, पिछला वीडियो, इसके जस्ट पीछे वाला वीडियो जिसमें मल्टी करेंसी आपको बता चुके हैं कि आप अलग अलग करेंसीज के बेस पे परचेज और सेल आप आसानी से मेरे यहाँ कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आपको दिखाते हैं, सबसे पहले मल्होत्रा का डॉलर बनेगा। चलिए मल्होत्रा, अब ये क्या होगा तो हम इससे परचेज कर रहे तो sundry creditor. Maintain balance bill by bill yes रखेंगे, क्यों? क्योंकि हमको सप्लायर के लिए 25 दिन ड्यू डेट देना है। देखिए लिखा हुआ ना डिफॉल्ट क्रेडिट पीरियड 25 दिन। आप जाइए बोलिए एक्टिवेट interest Calculation को यस कीजिए क्योंकि पार्टी के नोट्स में लिखा हुआ था। Calculate interest transaction by transactions को यस कीजिए और ओवरराइड को नो कीजिए। ओवरराइड पैरामीटर्स फॉर इस ट्रांजेक्शन्स को क्या कीजिए, नो। यहाँ पे रेट डालिए आठ दशमलव दो पाँच परसेंट कैलेंडर ईयर और यहाँ पे बताया है आपको क्रेडिट बैलेंस। क्रेडिट बैलेंस के बाद देखिए यहाँ पे नज़र आ रहा है, आपको बताया था एप्लीकेबिलिटी में एक होता है ऑलवेज और एक होता है पास्ट ड्यू डेट। तो ऑलवेज डालेंगे तो क्या होगा कि जिस दिन से आपका ड्यू डेट खत्म होगा उस दिन से आपका इंटरेस्ट लगना स्टार्ट हो जाएगा। Past three past due date का मतलब होता है कि आप डेज की संख्या जितना डालिएगा तो उतना दिन बाद से ही वो कैलकुलेट करेगा। तो हम यहाँ पे क्या बोले, पास्ट ड्यू डेट तीन दिन और कब इफेक्ट डाले, कैलकुलेट कब से करे तो ड्यू डेट के इनवॉइस के डेट पे। अगला है चार दशमलव दो पाँच परसेंट कैलेंडर मंथ, क्योंकि यहाँ पे सीधा सीधा लिखा हुआ देखिए क्वेश्चंस में आपके कंडीशंस में साफ साफ लिखा हुआ है कि चार दशमलव दो पाँच परसेंट मंथली है और ये डेबिट बैलेंस के लिए तीन दिन। हम बोले डेबिट बैलेंस के लिए डाल दीजिए पास ड्यू डेट तीन दिन और ये ड्यू डेट इनवॉइस पे काम करें। तो इसका भी एक फ़ोटो ज़रूर ले लीजिएगा क्योंकि इसका भी बनाना होगा। पार्टी का हर लेजर एक जैसा बनेगा और बैंक का हर लेजर एक जैसा बनेगा। हम एक्टिवेट करा दें। एक्टिवेट कराने के बाद अगला क्वेश्चन मेरा क्या है कि इसको डॉलर में बनाना है, मतलब करेंसी ऑन करना पड़ेगा, मल्टी करेंसी। चलिए हम मल्टी करेंसी करते हैं, F eleven F one multi currency yes हो जाओ, बन गया। अगला हम रघु का बनाते हैं लेजर।
अब थोड़ा जल्दी जल्दी हम बनाते हैं क्योंकि ये तो सब सेम सेम चीज़ें हैं। रघु का लेजर बना लिए और बोले पंद्रह दिन का ड्यू डेट हो गया और एक्टिवेट interest Calculation आठ दशमलव दो चार दो पाँच percent calendar year credit balance due date of invoice three days. तो ये वाले का फ़ोटो आप लेते रहिएगा वीडियो को पॉज कर करके, ठीक है। आपको कहीं भी परेशानी हो रहा है तो वीडियो को पॉज करके आप फोटोज़ को लेते रहिए। देखिए हम आपको समय दे रहे हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट आप आसानी से ले सकते हैं। ये किसका है तो रघु का है। आगे एक्सेप्ट करा दे रहे हैं। रघु के बाद किनका नंबर आया, रघु के बाद आपका नंबर है मल्होत्रा बना हुआ है, PNB bank ICICI bank बना है। Give credit to Ramesh, Ramesh का बनाइए, रमेश ये क्या होगा, सन्ड्री डेटर ही होगा और इसका भी पंद्रह दिन का ड्यू डेट चाहिए। और यहाँ हम डाल दिए कि ट्रांजेक्शन बाय ट्रांजेक्शन करो, आठ दशमलव दो पाँच percent calendar year debit credit balance past due date तीन दिन और ड्यू डेट इनवॉइस पे काम करें। चार दशमलव दो पाँच calendar month debit balance past due date three days due date of invoice. तो जैसे मल्होत्रा का बनाए थे उसी तरीके से रघु का भी बना, उसी तरीके से रमेश का भी बना। उसके बाद पीएनबी बैंक का हो ही गया, मल्होत्रा का हो ही गया, रघु का हो ही गया। तो बोलिए यहाँ तक में किसी को दिक्कत है तो हम लेजर बना लिए। एक आपको बनाना होगा इंटरेस्ट पेबल, ये क्या होगा तो इनडायरेक्ट एक्सपेंस। एक बनाना होगा I N T E R E S T interest R E C E I receivable R E C I V A B L E, और ये क्या होगा इनडायरेक्ट इनकम बन गया। अब आते हैं हम करेंसी बनाने। अकाउंटिंग वाउचर, करेंसी और डॉलर बनाना था, डॉलर बन गया। ये आप बनाए हैं, इसका वीडियो का हम लिंक डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन पे लगा देंगे, आप वहाँ से ज़रूर वॉच कर लीजिएगा, ठीक है। तो हम करेंसी बना लिए। अब आपको क्या करना है, इस क्वेश्चंस की एंट्री करना है। क्वेश्चंस की एंट्री खूब ध्यान से कीजिएगा। एक मई में सारे क्वेश्चंस दो मई में है। पहला क्वेश्चन जो है तो हम कहाँ जाएंगे, अकाउंटिंग वाउचर, और वहाँ जाने के बाद हम क्या करेंगे, अपने क्वेश्चंस की एंट्री करेंगे। तो सबसे पहला किस वाउचर में एंट्री होगा, एफ सिक्स में। डेट डालेंगे तो डेट है मेरा एक मई, ठीक है। सीआर में क्या होगा, तो सीआर में सीधा सीधा समझ में आ रहा है कि कैपिटल होगा, कितना रुपया, पाँच लाख रुपया। देखिए क्वेश्चंस में लिखा हुआ पाँच लाख।
और उसके बाद कैश एक्सेप्ट करा दीजिए। एक क्वेश्चन मेरा बन गया। दूसरा नंबर क्वेश्चन के लिए हम डेट चेंज करेंगे दो पाँच, और दूसरा नंबर क्वेश्चन है take loan from PNB bank, मतलब बैंक और कैश का काम है, बैंक और कैश का काम है तो मतलब एफ फोर वाउचर। हम यहाँ गए बोले कि बनाइए, आप यहाँ पे कैश के सी आर के लिए क्या लिखिएगा, सी आर जो है वो बैंक दे रहा है आपको लोन दे रहा है ना, देखिए तो टेक लोन, बैंक से लोन ले रहे हैं तो बैंक देने वाला हो गया पीएनबी, कितना दिया हमको दो लाख पचास हज़ार रुपया, सॉरी एक जीरो ज़्यादा हो गया, दो लाख पचास हज़ार हमको दिया, कैसे दिया, कैश दिया, हो गया। अगला क्वेश्चन आपका क्या है, अगला क्वेश्चन आपका देखिए, अगला क्वेश्चन आप क्वेश्चंस पे आइए तो अगला क्वेश्चन मेरा है कि डिपॉजिट इनटू आईसीआईसीआई बैंक डेढ़ लाख रुपया। तो हम क्या किए, आईसीआईसीआई बैंक में जमा किए तो ये भी एफ फोर वाउचर में ही होगा, और आईसीआईसीआई में जमा किए तो कैश गया कितना रुपया, तो देखिए लिखा हुआ है डेढ़ लाख रुपया। उसके बाद कहाँ गया, आईसीआईसीआई बैंक में। क्या क्या जमा किए थे डेढ़ लाख के लिए, तो पचहत्तर को दो हज़ार वाला नोट जमा किए थे, एक्सेप्ट करा दिए। दुबई में भी क्वेश्चन बन गया। अगला क्वेश्चन है purchase some stock from Malhotra in dollar. ये दिमाग में रखिए कि ये जो है मल्टी करेंसी का क्वेश्चन है, आप खूब आसानी से पिछले वीडियो में भी देखे हैं, इस वीडियो में भी आपको दिखाते हैं। हमको परचेज करना है एफ नाइन बटन, किससे करना है, मल्होत्रा से। क्या करना है तो परचेज का लेजर बनाएंगे, लेजर बनाना शॉर्टकट बनाए हैं, अल्ट सी करके बना लीजिए। क्या क्या है तो आइटम वन आइटम टू जो भी है आइटम बनाएंगे ना, अल्ट सी किए आइटम वन और यूनिट उसका, फिर अल्ट सी किए और सिंपल को कंपाउंड बना रहे हैं। पहला यूनिट क्या होगा मेरा बॉक्स, और दूसरा यूनिट मतलब कन्वर्जन दस, और दूसरा यूनिट मेरा होगा पीस। मतलब ये सारे चीज़ें आप पहले के वीडियो में भी देख चुके हैं, आइटम बनाना, यूनिट बनाना, ये सारे चीज़ें पहले के वीडियोस में आपको बताएं, ठीक है। कितना है, पाँच बॉक्स है और डॉलर वन रुपया। देखिए मल्टी करेंसी का यूज ऐसे ही होता है, डॉलर वन रुपया रेट है पर पीस है। इंटर बटन दबाइएगा, रेट ऑफ एक्सचेंज आपसे मांगेंगे। रेट ऑफ एक्सचेंज क्वेश्चन में लिखा हुआ है पैंसठ रुपया पचास पैसा पर डॉलर। इंटर बटन दबाए, देखिए यहाँ पे आपके सामने दिख रहा है पैंसठ रुपये पचास पैसा। इसमें डिस्काउंट्स भी था, उसको कैसे ऑन करते, F eleven F two button से। Use separate discount column in invoice, इसको क्या करेंगे हम लोग, यस कर लेंगे और एक्सेप्ट करा देंगे। एक्सेप्ट कराने के बाद देखिए यहाँ पे डिस्काउंट का एक और कॉलम खुल के आ गया, आ रहा है ना। अभी इसमें जीरो परसेंट का डिस्काउंट है। अगला आपका है आइटम टू, इसके लिए भी वही यूनिट होगा पाँच पीस, और अब की बार इसका है डॉलर वन रुपया पचास पैसा पर पीस।
अब देखिए यही रेट ऑफ एक्सचेंज होगा और एक परसेंट का डिस्काउंट है, ठीक है। तो इस तरीके का मल्होत्राज का एंट्री हम लोग कर लिए और एक्सेप्ट करा दिए। तो तीसरा नंबर क्वेश्चंस में कोई दिक्कत है तो पूछे। यूनिट यहाँ लिखा हुआ है वन बॉक्स बराबर दस पीस, रेट ऑफ एक्सचेंज लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि sold some stock to Raghu, हमको क्या करना है, एफेक्ट करना है किनको, तो रघु को। क्या, तो सेल करना है, सेल्स का लेजर बनाएंगे। क्या क्या, तो आइटम वन कितना, पाँच बॉक्स, और अब की बार रुपया में केस हो जा रहा है पचहत्तर रुपया पर पीस। अगला है आइटम टू, पाँच बॉक्स एक सौ पंद्रह रुपया पर पीस, एक परसेंट का डिस्काउंट, ठीक है, एक्सेप्ट करा दीजिए। दूसरा नंबर क्वेश्चन भी मेरा बन गया। अगला है कि पेड पाँच हज़ार रुपये to Malhotra, F five payment करेंगे किसको, मल्होत्रा को, अगेंस्ट रेफरेंस, और ये वाले इनवॉइस नंबर के साथ कितना रुपया, तो पाँच हज़ार रुपया हो गया, एंड ऑफ लिस्ट। और क्या दिए, कैश हो गया। अगला आपका क्वेश्चन है पाँच हज़ार के बाद पेड पचास हज़ार to ICICI bank through ICI, sorry paid पचास हज़ार to PNB bank loan through ICICI. हम बोले पेमेंट करना है किससे, तो आईसीआईसीआई से, तो हो गया ये क्रेडिटर, डेढ़ लाख पहले से था, पचास हज़ार रुपये इसको दे दिए, चेक ही दिए हैं किसको, तो पीएनबी बैंक को, रिसीव कर लिया। आगे का क्वेश्चन क्या है कि गिव क्रेडिट टू रमेश, पचास हज़ार रुपया क्या किया, रमेश को हमने क्रेडिट दिया, तो एफ फाइव बटन में पेमेंट कर देंगे। किसको करना है, तो रमेश को करना है, न्यू रेफरेंस कितना रुपया, तो पचास हज़ार, और यहाँ जाएंगे बोलेंगे कैश, हो गया। नौ नंबर जो क्वेश्चन है, यहाँ से आपका क्वेश्चन डिफिकल्ट होते जाता है। अब यहाँ पे आपको क्या करना होगा, इंटरेस्ट कैलकुलेशन के लिए आपको कैलकुलेट करने के लिए आपको दो गो वाउचर्स अभी आपको बताएं ऊपर के क्लास, ऊपर के ट्रांजेक्शन्स में कौन कौन, डेबिट नोट और एक क्रेडिट नोट। चलिए डेबिट नोट क्रेडिट नोट कैसे ऑन होता है, चले गए एफ इलेवन एफ वन, और यहाँ पे दिख रहा है use debit and credit note को क्या करेंगे, यस करेंगे। कैसे, F eleven F one debit note credit note ये वाले ऑप्शंस को यस करके एक्सेप्ट ऑल कराएंगे। उसके बाद आपको क्या करना होगा, डेबिट नोट क्रेडिट नोट तो कैसे समझेगा कि आपको सिंपल इंटरेस्ट में काउंट करना है कंपाउंड इंटरेस्ट में, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, सिंपल इंटरेस्ट के लिए हम लोग क्लास बनाते हैं या फिर कंपाउंड इंटरेस्ट के लिए क्लास बनाते हैं, दोनों के लिए। क्लास कैसे बनता है ये भी पिछले वीडियो में आप देखे हैं। चले गए अकाउंट इन्फो, वाउचर टाइप और अल्टर। क्रेडिट नोट का क्लास बनाइए, क्लास नेम में आ गए और बोले सी आई का क्लास, सीआई के लिए सबसे पहले यूज करेंगे use class for interest accounting और accounts to be treated as compound interest, दोनों को यस रखेंगे। एसआई के लिए हम क्या करेंगे, ऊपर वाला ही यस रखेंगे, compound interest वाला नो कर देंगे, एक्सेप्ट करा दीजिए। अगला है डेबिट नोट, इसमें भी आए बोले सीआई के लिए क्या कीजिए, दोनों यस, एसआई के लिए क्या कीजिए, एक यस एक नो। बन गया क्लास। अब चलिए इंटरेस्ट एक्टिवेट कैलकुलेट करने के लिए कब है, डेट क्या है, तो डेट है जून वन। हम चले गए एक छः यूज कर लिए। किसका करना है, पीएनबी बैंक का करना है। तो पीएनबी बैंक से लोन हम लिए थे, का मतलब पैसा इंटरेस्ट देना होगा। तो इंटरेस्ट देने के लिए payable transactions control plus F eight में होते हैं। कंट्रोल प्लस एफ एट बटन दबाए, बोले सी आई के बेस पे कैलकुलेट कर दीजिए। इंटर बटन दबा के बोले किसका, तो पीएनबी बैंक का। इंटर दबाइएगा, देखिए ऑटो जनरेटेड हो जाता है बारह सौ बत्तीस रुपये अट्ठासी पैसा। हमने कुछ नहीं किया, वो खुद जनरेट हो गया। आएंगे बोलेंगे इंटरेस्ट पेएबल है, एक्सेप्ट करा दीजिए। इसी तरीके से इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है, खुद से आता है। अगला क्वेश्चन है calculate interest of Malhotra, sorry इसी में देखिए क्या है, पीएनबी बैंक और आईसीआईसीआई बैंक दोनों है, तो हम आईसीआईसीआई बैंक का भी लेजर यही करेंगे। तो आईसीआईसीआई बैंक को हम डेढ़ लाख दिए थे, पचास हज़ार लिए थे, एक लाख तो उसके पास था, तो वो ना हमको इंटरेस्ट देगा। तो रिसीवेबल के केस में क्या करते हैं लोग, कंट्रोल के साथ F nine, C I button दबाएं, बोले किसके साथ करना है, तो आईसीआईसीआई बैंक। देखिए चार सौ तिरानवे रुपया पंद्रह पैसा आ रहा है ऑटो। आगे जाएंगे, बोलेंगे क्या करना है भाई, तो इंटरेस्ट रिसीवेबल हो गया। आगे आइए, उसके बाद आपका दिख रहा है कि कैलकुलेट इंटरेस्ट करना है एक मल्होत्रा का, एक रघु का, एक रमेश का, सब किस डेट में, एक ही जून में। तो मल्होत्रा का होगा कंट्रोल एफ एट में, आपको मालूम है। मल्होत्रा जैसे ही चूज कीजिएगा यहाँ पे खुल के आ जाएगा तीन रुपया पचपन पैसा। एक्सेप्ट कराइए। इंटरेस्ट क्या, पेएबल हो गया। अगला था रघु का, तो किस में होगा, डेबिट नोट में। सीआई में क्या बोले रघु, रघु का देखिए आ रहा है एक सौ चौरानवे पैसा अठारह, एक सौ चौरानवे रुपया अठारह पैसा, इंटरेस्ट रिसीवेबल। अगला है राजेश, इसका भी इसी में होगा, राजेश पे गए, सॉरी रमेश, और दस सौ अट्ठाईस रुपया तेईस पैसा जो भी है, और ये भी इंटरेस्ट रिसीवेबल होगा, एक्सेप्ट करा लीजिए। तो हम यहाँ तक तो क्वेश्चंस कर लिए। अगला क्वेश्चंस कि interest rate is change, interest rate जो है आपका वो क्या हो गया, चेंज हो गया पीएनबी बैंक का। कैसे बदलते हैं हम लोग, अकाउंटिंग वाउचर, लेजर और अल्टर, किसका, तो पीएनबी बैंक का। खोलिए और बोलिए एक्टिवेट करो भाई, और इसका डेट डाल दीजिए, एक छः में ख़त्म हो गया, ये भी एक छः में लॉक हो गया। अब अगला नौ परसेंट का इंटरेस्ट है, सॉरी नौ ही परसेंट है ना, हाँ ईयरली ही है, लेकिन ये सब बैलेंस के लिए और दो जून से अप्लीकेबल। देखिए तो यहाँ पे भी लिखा हुआ है ना, ये कब अप्लीकेबल होगा, तो दो जून, यहाँ छोटा सा दो छूट गया है, दो जून।
हम क्या किए, एक्सेप्ट करा के इसको छोड़ दिए। अगला क्वेश्चन है कि पेड कीजिए पच्चीस हज़ार रुपया अगेंस्ट लोन, लोन के अगेंस्ट में पेड कीजिए। तो हम क्या किए, चले गए, बोले पेमेंट करना है, अकाउंटिंग वाउचर किसको, तो एफ फोर देने वाला हुआ कैश पच्चीस हज़ार रुपया, हाँ पच्चीस हज़ार रुपया, और किसको देना है तो पीएनबी बैंक को। क्या क्या है पच्चीस हज़ार में, तो पाँच सौ का पचास को नोट था, हो गया। अगला क्वेश्चन है कि रमेश से हम पच्चीस हज़ार रिसीव किए तो एफ सिक्स किससे लिए, तो रमेश से, कितना पच्चीस हज़ार, और क्या लिए तो कैश, हो गया। अगला को सॉरी ये तो दोनों दो दो जून में था ना, हम सारे क्वेश्चन से एक जून में कर दिए। अच्छा डेट बदल लेते हैं, बोले इसका दो जून हो जाओ, और फिर अगला बोले कैश पीएनबी पच्चीस हज़ार, हाँ इसको भी कर लिए दो जून, दोनों का ट्रांजेक्शन सही हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन है कि क्या कि इंटरेस्ट कैलकुलेट कर दीजिए पीएनबी बैंक का, तो कैसे इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा ये आप देख लीजिए। देखिए कैसे इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। कैलकुलेट इंटरेस्ट ये किस डेट में करना है, एक अगस्त में। Calculate interest of PNB bank, जाइए एफ टू, पहले हम बोले एक अगस्त कर लीजिए। कैलकुलेट करना है पीएनबी बैंक का, मतलब कंट्रोल के साथ एफ एट बटन और सीआई के बेस पे पीएनबी बैंक नहीं आ रहा है, इसका मतलब पीएनबी नहीं है। हाँ calculate interest of PNB bank outstanding balance, ठीक है। आप जाइए फिर से करके देखिए, हम कंट्रोल के साथ क्रेडिट नोट खोल लिए, इसको दिए थे ना, हाँ, और पीएनबी बैंक चूज किए, आ रहा है नहीं, एक अगस्त में था ना, हम एक जून ले रहे हैं, एक आठ, देखिए आ गया छब्बीस सौ छप्पन रुपया नब्बे पैसा, ये ऑटो आएगा। मेरा डेट का अंतर था, हम यहाँ पे एक ही जून ले रहे थे, जबकि हम मेरा दो एक अगस्त का ट्रांजेक्शन्स था, देखिए दिख रहा है ना, तो हम ट्रांजेक्शन्स गलत किए, मतलब डेट नहीं लिए थे। तो मेरा क्वेश्चंस जितने भी क्वेश्चंस आपको लिखाए थे ये सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। इसमें हमने आपको क्या-क्या बताया कि किसी भी बैंक से इंटरेस्ट, मतलब बैंक से लोन लेना और उसका इंटरेस्ट पे करना। दूसरा चीज़ देखें, किसी भी बैंक में पैसा जमा करना और इंटरेस्ट बैंक से लेना, ठीक है। दूसरा चीज़ देखें कि हम किसी से परचेज जो भी सामान किए ऑन क्रेडिट किए, देखिए जैसे मल्होत्रा से है, परचेज जो भी सामान है ये हम ऑन क्रेडिट किए, डॉलर में वो भी, और ऑन क्रेडिट करके इसको इंटरेस्ट दिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन से आपको बताया कि रघु को क्या किए, सामान बेचें और इससे इंटरेस्ट लिए, ठीक है। क्या पैसा की भी बात होगी तो पैसा भी बताएं कि हम पचास हज़ार रुपया रमेश को दिए और उसका हम क्या किए, इंटरेस्ट लिए, ठीक है। तो इतना दूर में किसी को कहीं डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए और इस नोट्स को आप प्रॉपर तरीके से स्क्रॉल डाउन करके आप खूब आसानी से हम एक एक लाइन नीचे कर करके आप स्क्रीनशॉट्स इसका ले सकते हैं। देखिए आज देखिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपको कहीं नहीं मिलने वाला है, क्वेश्चंस के साथ हैंड राइटिंग नोट्स, ठीक है। तो इसमें कहीं दिक्कत होगा तो आप फोटो लेते रहिए, हम आपको स्क्रीनशॉट्स ले ला रहे हैं, आप स्क्रीनशॉट सबका लीजिए और स्क्रीनशॉट्स लेने के बाद आप इसको नोट डाउन कीजिए कॉपी पे, ठीक है। यही आपके क्वेश्चंस थे, ठीक। तो हम यही उम्मीद करेंगे, हम यही कोशिश करेंगे कि आपका ये interest calculation अच्छे तरीके से हो जाए। नहीं हो आप फिर से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, उस जो डाउट है उस डाउट पे फिर एक आपको वीडियो बना के देंगे, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रमोट कीजिए। धन्यवाद।